स्टनपान कराने की क्रोस क्रेडल स्थिति पर स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे मा और शिशु के लिए स्टनपान की सही स्थिति जुनना स्टनपान से पहले मा की तयारी और क्रोस क्रेडल स्थिति करने की संपूरण क्रिया विधी तो चलिए शुरू करते हैं दुनिया भर में माएं अपने शिशुओं को विभिन्न प्रकार की स्थितियों में स्थनपान कराती है एक मा और उसके शिशु के लिए स्टनपान कराने की सबसे अच्छी स्थिती वो होती है जिसमें मा और शिशु दोनों के लिए स्टनपान शुरू से अन्थ तक आराम दायक हो शिशु मा के स्टन से गहरा जुडाव कर पाए और उसे भरपूर दूद्ध मिल पाए आज हम स्टनपान कराने की क्रोस क्रेडल स्थिती के बारे में सीखेंगे ये स्थिती शिशु के शरीर पर पूरा नियंतरन रखने के लिए मा के स्टन को सही आकार में पकड़ने के लिए और शिशु का स्टन से गहरे जुडाव के लिए सबसे बहतरीन स्थिती है स्तनपान कराने से पहले मा को अपने हाथों को अच्ची तरह से धोकर सुखाना चाहिए फिर उसे एक गिलास उबाल कर थंडा किया हुआ पानी पीना चाहिए स्तनपान कराने वाली माओं के स्तनों में आम तोर पर 750 से 850 मिली लीटर दूद बनता है इसलिए उन्हें रोज ज्यादा पानी पीने की जरूरत होती है अब सीखते हैं मा के बैठने की सही स्तिती मा को फर्श या पलंग पर पाल्थी मार कर बैठना चाहिए या फिर कुर्सी पर बैठ कर अपने दोनों पैरों को फर्श पर सपाट रखना चाहिए अगर कुर्सी बहुत उची होने की वजह से मा के पैर फर्श तक नहीं पहुच पा रहे हो तब वो अपने पैरों को फर्श पर रखे चोटे स्टूल या तकिये पर रख सकती है जब मा बैठे तब उसे ये पक्का करना चाहिए कि उसकी पीच सीधी हो ताकि उसे पीच दर्द ना हो उसके कंधे उपर उठाए हुए या जुके हुए ना हो और वो ये आरामदायक स्थिती स्तनपान समाप्त होने तक कायम रखे अब मा को वो स्तन बाहर निकालना चाहिए जिससे वो अपने शिशु को स्तनपान कराना चाहती है उसे पक्का करना चाहिए कि उसके स्तन पर ब्रा या बलाउस का दबाफ ना पड़े सही तरह से बैठने के बाद शिशु को मा के पास लाए मा को अपने शिशु का सर उस हाथ से पकड़ना चाहिए जो स्तनपान कराने वाले स्तन की दूसरी तरफ हो मा के उसी हाथ की बगल के अंदर शिशु के पेरों को रखे इस चित्र में मा उसकी शिशु को अपने दाहीने स्तन से दूथ पिलाएगी इसलिए शिशु के पेर मा की बाई बगल के अंदर रखे हुए है मा ने अपने बाएं हाथ के अंगुठे और उंगलियों से अपने शिशु के सर के निचले हिस्से को पकड़ा हुआ है अगर मा शिशु को पकड़ने में मदद चाहती है तो वो शिशु के नीचे अपनी गोध में तक्या रख सकती है याद रहे मा को नीचे जुक कर अपना स्थन शिशु की और कभी नहीं लाना चाहिए ऐसा करने पर उसे पीट दर्ध हो सकता है मा को अपनी पीट हमेशा सीधी रखनी चाहिए और शिशु को ऊपर उठा कर स्थन तक ले आना चाहिए अब सीखते हैं मा के अंगूठे और उंगलियों को रखने की सही स्थिति मा का अंगूठा शिशु के एक कान के पीछे और बाकी उंगलिया शिशु के दूसरे कान के पीछे होनी चाहिए उसे अपनी उंगलियों को शिशु के कानों के पीछे से हटा कर शिशु की गर्दन पर नहीं लाना चाहिए मा की कलाई शिशु के कंधों के बीच होनी चाहिए. मा को अपने हाथ से शिशु के सर पर पीछे से दबाव नहीं डालना चाहिए. इससे स्तनपान के दौरान शिशु को आराम मिलेगा. अब सीखते हैं शिशु के शरीर को रखने की सही स्थिति. मा के शरीर पर शिशु के पेट से हलका सा दबाव पढ़ना चाहिए. दोनों के शरीर के बीच की दूरी कम करने से शिशु को स्तन तक पहुचने में कम ताकत लगेगी. और स्तन से गहरा जुडाव शिशु के लिए आसान हो जाएगा. इसके बाद दूसरी जरूरी बात है शिशु का पूरा शरीर एक सीधी रेखा में होना. जब हम खाना खाते हैं, हमारा सर, गला और शरीर एक सीधी रेखा में होते है. लेकिन स्तनपान के समय माएं अक्सर शिशु को उसकी पीट पर लिटा कर उसके सर को स्तन की तरफ मोडती है इससे स्तनपान शिशु के लिए मुश्किल हो जाएगा स्तनपान के समय शिशु का सिर, गर्दन और शरीर हमेशा एक सीधी रेखा में होने चाहिए इससे शिशु के लिए दूद्ध निगलना आसान हो जाएगा अब हम शिशु के शरीर की स्थिति के बारे में तीसरी जरूरी बात सीखेंगे मा को उसके शिशु के पूरे शरीर को सहरा देना चाहिए ऐसा ना करने पर शिशु को स्तन से गहराई से जुड़ने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी अब देखते हैं शिशु के नाक और ठुड़ी की स्थिति शिशु का नाक और मा का निपल एक सीधी रेखा में होने चाहिए और उसकी थुड़ी स्तन के बहुत पास आगे की तरफ होनी चाहिए इससे शिशु का स्तन से जुड़ते समझ एरियोला का निचला हिस्सा अपने मुव में लेना पक्का हो जाएगा जिसकी वज़ा से शिशु अपनी निचले जबडे से भरपूर दूथ पी पाएगा कृपया ध्यान दे निप्पल के आसपास के गहरे रंग वाले भाग को एरियोला कहते है अब शिशु के शरीर को सही स्तिती में रखने के बाद चलिये सीखते हैं स्तन को कैसे पकड़े अपने दूसरे हाथ की उंगलियों से मा को अपने स्तन को नीचे से यू आकार में पकड़ना चाहिए इस चित्र में मा अपने दाहिने हाथ से अपने दाहिने स्तन को पकड़ेगी अंगूठे और उंगलियों की सही स्तिती समझने के लिए कलपना करे की मा के दाहिने स्तन पर एक घड़ी है जिसके बीचों बीच निपल है मा को अपना दाहिना अंगूठा इस घड़ी के नौ नंबर की जगह पर रखना चाहिए और उसे अपने अंगूठे के बाजू वाली दो उंगलियों को तीन नंबर की जगह पर रखना चाहिए मा की उंगलियों और शिशू के होटों की दिशा हमेशा एक समान होनी चाहिए ऐसा क्यों एक आसान उधारन की मदद से समझते है जब हम वड़ा पाओ या बर्गर खाते हैं हमारे होट आड़े खुलते हैं हम वड़ा पाओ या बर्गर को आड़ा पकड़ते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके यहां हमारे होटों और उंगलियों की दिशा एक समान है अगर हम वड़ा पाओ या बर्गर को लंब रूप से पकड़ेंगे तब हम उसका बड़ा निवाला नहीं खा पाएंगे अब शिशु के होठों की दिशा पर ध्यान दे उसके होठ लंब रूप से खुले है इसलिए मा की उंगलियों को भी स्तन पर लंब रूप से रखना ज़रूरी है इससे शिशु को एरियोला का निचला हिस्सा मूँ के अंदर लेने में मदद मिलेगी शिशु के होठों की दिशा में होने के अलावा मा की उंगलिया और अंगूठा हमेशा निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर होने चाहिए वड़ा पाव या बर्गल खाते समय अगर हम उसे बहुत पास पकड़ेंगे तो हमारी उंगलिया बीच में होने की वजह से हम बड़ा निवाला नहीं खा पाएंगे अगर हम उसे बहुत दूर पकड़ेंगे तो उसका आकार हमारे मूँ में जाने के लिए सही नहीं होगा इसलिए हम उसे सही दूरी पर पकड़ते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके उसी तरह शिशु के लिए स्तन को निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर पकड़ना सही है जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है इस दूरी को रखने के कई फाइदे हैं इससे मा की उंगलिया शिशु को एरियोला का बड़ा हिस्सा मूँ में लेने से नहीं रोकेगी मा सिर्फ निपल को नहीं दबाएगी जिससे बहुत कम दूथ मिलता है मा एरियोला के नीचे वाली बड़ी दुगदन अलिकाओं को दबाएगी जिससे ज्यादा दूथ निकलेगा और स्थन का आकार सही बनेगा जिससे शिशु को स्थन से गहरा जुडाव करने में मदद मिलेगी मा का अंगुठा निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर स्थन के उस तरफ होना चाहिए जहां शिशु का नाक है और मा की दो उंगलिया निपल से तीन उंगलियों की दूरी पर स्थन के उस तरफ होनी चाहिए जहां शिशु की थुड़ी है अब फिर से वड़ापाउ या बर्गर के उधारन पर जाते हैं वड़ापाउ या बर्गर को सही तरह से पकडने के बाद हम उसे हमीशा दबाते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके उसी तरह मा को अपने स्तन को नीचे से यू आकार में पकड़कर हलके से दबाना चाहिए। इससे शिशु को स्तन का बड़ा हिस्सा मुवमे लेने में मदद मिलेगी। पर याद रहे मा को अपने स्तन को वी आकार में नहीं दबाना चाहिए। वी आकार के दबाव से मा को दर्थ होगा और शिशु को सिर्फ निप्पल से कम दूद मिलेगा ध्यान रहे कि अंगूठे और उंगलियों से स्थन पर बराबर का दबाव पड़े ऐसा ना करने पर निप्पल दाई या बाई और चला जाएगा जिसकी वज़ा से शिशु का स्थन से गहरा जुड़ा नहीं हो पाएगा याद रहे स्थन को दबा कर शिशु की तरफ ना लाएं हमेशा शिशु को स्थन की तरफ लेकल जाएं अब शिशु क्रोस क्रेडल स्थिती में है और स्थन पान के लिए स्थन से जुड़ने तयार है स्थन से गहराई से जुड़ने की सही तकनी इसी श्रुंकला के दूसरे ट्यूटॉरियल में समझाई गई है शिशु का स्थन से गहरा जुड़ाव होने के बाद और अगर स्थन मा को अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के बहुत करीब रखना चाहिए। इससे मा को स्तनपान कराते समय आराम मिलेगा। यहां पर ये टूटॉरियल समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं आहार विशेश अग्य तस्नीम शेक एनिमेटर शीतल जोशी के साथ आप से विदा लेती हूँ। हम से जुडने के लिए धन्यवाद। स्तनपान कराने के लिए मुह की पकड़ पर स्पोकन टूटॉरियल में आपका स्वागत है। इस टूटॉरियल में हम शिशु के स्तन से गहरे जुड़ाव के लिए मुह की पकड़ के बारे में सीखेंगे और जानेंगे कि स्तनपान कितनी बार कराया जाए। शुरू करने से पहले ध्यान दें कि एक असरदार स्तनपान के लिए मुह की पकड़ बहुत ज़रूरी है। शिशु के मुह का स्तन से गलत जुड़ाव होने की वज़े से सिरफ निपल से स्तनपान होगा। इससे शिशु को बहुत कम दूद मिलेगा। जबकि स्तन के एरियोला के निचले हिस्से से गहरे जुड़ाव से शिशु को काफी दूद मिलेगा। ध्यान दें कि एरियोला निपल के आसपास का काला भाग है। आईए शुरू करते हैं। स्तनपान शुरू करने के लिए मा को अपने शिशु को सही तरह से पकड़ना चाहिए। ये सभी पकड विस्तार से इसी श्रिंकला के बाकी टूटॉरियल्स में बताए गए हैं। इस टूटॉरियल को क्रॉस क्रेडिल पकड के जरीय समझाया जायेगा। याद रहे शिशु के मुग की सही पकड और सफल स्तनपान के लिए ज़रूरी है कि उसे सही तरह से पकड़ा जाए। इस चित्र में मा ने शिशु को क्रॉस क्रेडल पकड में सही तरह से पकड़ा हुआ है और शिशु भी स्टन से जुड़ने के लिए तैयार है जुड़ने से पहले जरूरी है कि शिशु अपना मूँ पूरी तरह खोले जैसे उबासी लेते वक्त क्यूं आईए समझते हैं एक वड़ा पाओ या बर्गर खाते हुए उम्र में बड़े इंसान को देख कर हम वड़ा पाओ या बर्गर खाने के लिए अपना पूरा मूँ खोलते हैं उसी तरह पूरा मूँ खुला हुआ शिशु अपने मूँ में स्टन का बड़ा सा हिसा ले पाएगा शिशु को उक्साएं कि वह अपना पूरा मूँ खोले और इसके लिए मा अपने निपल को शिशु के उपरी होट पर हलके से चुए जब तक कि शिशु अपना मूँ पूरा ना खोले धीरज रखें शिशु के पूरा मूँ खोलने में कभी-कभी कुछ पल लगते हैं और गुठा हमेशा शिशू के होटों के एकदम सामने होना चाहिए जब शिशू अपना मूँ पूरी तरह खोलेगी तो उसके निचले होंट को एरियोला के निचले हिस्से को चूना चाहिए और निपल की दिशा उसके मूँ के उपरी तरफ होनी चाहिए ना कि उसके मूँ के बी उसे अपनी पीट को ना ही जुकाना चाहिए और ना ही अपना स्थन शिशु के मुँ में धकेलना चाहिए। हलके हाथ से शिशु के कंदों को पीछे से उठाते हुए अपने स्थन पर लाएं। मुँ की पकड में सबसे जरूरी बात ये है कि एरियोला का निचला हिसा शिशु के मुँ में होना चाहिए। इससे निपल शिशु के मुँ के अंदर आरामदायक जगा पर पहुंचेगा। शिशु को अपनी जीप से उसके निचले होन्ट के सामने वाले एरियोला के भाग को दबाना चाहिए। इससे दूद की बड़ी वाली नलियां दबेंगी और जादा दूद निकलेगा। अगली जांचने वाली बात ये है कि शिशु का स्तन से गहरा जुड़ाव है या नहीं। गहरे जुड़ाव के लिए मा को बताई गई बातों पर ध्यान देना चाहिए। क्या शिशु का मुँ पूरा खुला है। क्या एरियोला का भाग शिशु के उपरी होट के पास जादा दिखता है और निचले होट के पास कम। क्या शिशु की ठोड़ी मा के स्तन में गड़ी हुई है। दूद निकलते समय क्या उसका जब्ड़ा पूरी तरह नीचे जाता है। और क्या उसका निचला होट बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है। हालंकि अच्छे से जुड़े हुए शिशु का निचला होट अधिकतर मा के स्तन में छिप चाता है। ऐसे में अपने स्टन को शिशु के निचले हूंट के पास हलके से दबा कर देखिए कि क्या उसका निचला हूंट बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है? अब शिशु की नाक देखिए अगर उसकी नाक मा के स्टन में गड़ी है तो मां हलके से शिशु का सर पीचे खीचे ताकि उसकी ठोड़ी और ज़ादा मां के स्तन में गड़ पाए और शिशु की नाक और माथा मां के स्तन से दूर रहे ऐसा करने से शिशु स्तन से गहरे से जुड़ेगा शिशु का पूरा चेहरा पीचे ना खीचे इससे निपल से स्तनपान होगा याद रखें स्तनपान मा के लिए आरामदायक होना चाहिए उसे अपने निपल पर चुबन, खिचाव या दर्ड महसूस नहीं होनी चाहिए स्टनपान मा के लिए दर्द भरा हो तो इसका मतलब शिशू स्टन से ठीक से नहीं जुड़ा है देखते हैं स्टन से ठीक से ना जुड़ने की कुछ आम वज़े कई माएं एरियोला को दबा कर सिरफ निपल को ही शिशू के मुँखे बीच में रखती है देखिए इस शिशू का मुँख पूरा नहीं खुला है वह सिरफ निपल से ही जुड़ पाएगा यहां पर एरियोला शिशू के उपरी और निचले होंट के पास एक समान दिख रहा है शिशू की ठोड़ी स्तन से दूर है शिशू जल्दी जल्दी लगातार दूद निगल रहा है निपल चूशते हुए उसके गालों में गड़े पड़ रहे हैं दूद निगलते हुए उसका जबड़ा पूरी तरह नीचे नहीं जा रहा है और निपल शिशु के मुँगे सकत भाग से दबेगा और चुबेगा भी इससे मा को दर्ध होगा और निपल को चोट भी पहुँचेगी और निपल से जुड़ने पर शिशु को एरियोला के नीचे वाली दूद की बड़ी नलियों से दूद नहीं मिलेगा इसलिए शिशु को ज़रूरत के मुताबिक दूद नहीं मिलता अगर शिशु सिरफ निपल से पीता है तो मा को एक साफ उंगली शिशु के मुँगे कोने से अंदर डालनी चाहिए और शिशु की निपल पर पकड़ छुड़ानी चाहिए और फिर से शिशु को उसी स्थन पर अच्छे से जोड़ना चाहिए सही जुड़ाव होने पर मा को शिशु को आगे का और पीछे का दूद जरूर देना चाहिए आगे का दूद स्थन के आगे होता है और पानी की तरह हलका होता है ये पानी और प्रोटीन से बनता है जरूरी है पीछे का दूद गाडा होता है और स्तन के पिछले भाग में होता है ये अधिकतर चर्बी से बना होता है और शिशू के बुद्धि के विकास और वजन बढ़ाने के लिए जरूरी होता है शिशु को आगे और पीछे का दूद मिलने के लिए मा को पहले एक स्थन से पिला कर और उसे खाली करके ही दूसरे स्थन से पिलाना चाहिए स्थन के पूरी तरह खाली होने की जान्ज के लिए मा को अपने हाथ से उसी स्थन का दूद खुद निकालने की कोशिश करनी चाहिए अगर पानी वाला हलका दूद बाहर आए या फिर काफी सारा गाड़ा दूद बाहर आए तब मा को शिशु को दुबारा से स्तन से जोड़ना चाहिए हाथ से निकाले जाने पर जब पीछे वाले गाड़े दूद की कुछ बूदे निकले तो इसका मतलब मा ने शिशु को उस स्तन से पूरा दूद पिला दिया है पर दूसरे स्तन से पिलाने से पहले मा को शिशु को अपनी गोद में बिठा कर हलके से उसका शरीर आगे जुकाना चाहिए और फिर उसका जबड़ा अपने हाथ में पकड़ कर उसे डकार दिलानी चाहिए शिशु को दो से तीन मिनट में डकार आनी चाहिए अगर पांच मिनट तक डकार ना हो तो इसका मतलब है कि शिशु स्थन से अच्छे से जुड़ा था और स्थन पांच के समय शिशु ने पेट में जादा हवा नहीं ली है अब माख अपना दूसरा स्थन शिशु को दे सकती है पर अगर शिशु का पेट भरा हो तो दूसरे स्थन से पिलाने की जरूरत नहीं होगी लेकिन मा को स्तन पान के लिए शिशु को दोनों स्तन देने चाहिए पहले एक खाली करके फिर दूसरे स्तन से पिलाना चाहिए अगर स्तन पान करते हुए शिशु सो जाए तो मा को उसके पैरों के तल्वों को हलके से छू कर जगाना चाहिए या फिर उसकी पीट पर गुदगुदी करके या फिर शिशु को ड़कार दिलवाने वाली स्थिती में बिठा कर सही तकनी के साथ साथ जरूरी है कि कई बार स्थनपान कराया जाए मा को 24 गंटों में कम से कम 12 बार शिशु को स्थनपान कराना चाहिए जिसमें से रात को स्थनपान कम से कम 2-3 बार होना चाहिए स्थनपान कराने के लिए मा को शिशु के भूके होने के संकेतों को समझना चाहिए जैसे हिलना, मूँ खोलना, सर को गुमाना, हाथ को मूँ में ले जाना, उंगलियां चूसना और अंगडाई लेना अगर शिशु दूद के लिए रोने लगे तो इसका मतलब देर हो चुकी है यात रहे शिशु दो हफ़ते, छे हफ़तों और तीन महीनों के दौरान तेजी से बढ़ता है और उसे ज़ादा दूद चाहिए होगा कई बार स्तनपान कराने से मा का दूद भी बढ़ेगा इसलिए मा को बढ़ते हुए शिशु को कई बार दूद पिलाना चाहिए याद रखें, पहले छे महीनों के लिए मा का दूद ही शिशु के लिए सबसे पौश्टिक आहार है और सही जुड़ाव असरदार सनपान के लिए जरूरी है यह टूटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद कि लिए से लिए से लिए से लिए सी दिए